ये लोग आए हैं कि भैया हमको शांतिपूर्ण बैठ के दो मिनट का विरोध प्रदर्शन करना चाहते हैं, लेकिन दिल्ली पुलिस के द्वारा यहाँ पे बैरिकेड लगा दी गई है।
बिल्कुल।
क्या सर बता सकती है लोगों को क्यों नहीं परमिशन मिला जाने का? क्यों कमेंट नहीं सर? कुछ कमेंट कीजिए सर, हम लोग वेट कर रहे हैं क्योंकि ये लोग आए हैं, दो मिनट का आपसे अनुमति मांग रहे हैं, सिर्फ हमें वहां पे बैठकर प्रदर्शन करने दीजिए ताकि सोई हुई ममता सरकार को दिखे कि जिस तरह से दो छात्रों के साथ बर्बरतापूर्ण व्यवहार किया गया, ये शोभनीय नहीं है। आप भी सर एग्जाम देकर ही पुलिस बने होंगे आप।
नई दिल्ली नई दिल्ली के अंदर आप जंतर मंतर पे ही प्रोटेस्ट कर सकते हैं, बस।
सर मामला पश्चिम बंगाल का है।
परमिशन वहाँ पे कीजिए।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं janmanch news और मैं हूं देवेंद्र कुमार। ये वेस्ट बंगाल का भवन है, ममता सरकार का यह भवन है और आपको पता ही है दो बिहारी_छात्रों के साथ बर्बरतापूर्ण व्यवहार किया गया, उसकी कुटाई की गई और यह वीडियो पूरे सोशल मीडिया पर वायरल है। दुनिया को पता है बिहार जो है मजदूर सप्लाई स्टेट है। यही वजह है कि बिहार का छात्र युवा नौकरी पाने के लिए दूसरे राज्य जाते हैं। अगर बिहार में नौकरी मिल गई होती तो इस तरह से सिलीगुड़ी में जो एसएसबी का एग्जाम दिया गया था, जो चल रहा था, दो छात्रों के साथ कुटाई नहीं होती। देख सकते हैं इस वक्त National Youth Party के सभी कार्यकर्ता, सभी जितने नेता हैं यहाँ पर आके विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। तस्वीर में देख सकते हैं ये रजनीश झा जी हैं, पार्टी के महासचिव हैं, ये प्रवक्ता है डॉक्टर अदिश भल्ला जी। तस्वीर साफ साफ है, ममता सरकार आंखें खोलो, कुछ तो बोलो, rajat bhattacharya को सजा दो। सिलीगुड़ी में हुए बिहारी_छात्रों पर अत्याचार के विरोध में मुख्य प्रदर्शन। जी हां, शांति प्रदर्शन किया जा रहा है। दीदी नहीं ये अम्मी है, ममता सरकार निकम्मी है। जी बताएं क्यों यहाँ पे आप लोग मौजूद हैं?
सबसे पहली बात, बंगाल में हुई जो छात्रों के साथ बर्बरता और मारपीट की कहानी आप सब लोगों ने देखी, पूरे देश ने देखी। ये चीज, ये घटना बहुत ही ज्यादा घोर निंदनीय है। उनके ऊपर ममता सरकार का कोई संज्ञान ना लेना। कल के हमने मीटिंग के अंदर ये चीज रखी थी प्रेस के सामने, यदि ये घटना यदि किसी विशेष वर्ग के थ्रू की गई होती या कोई मुस्लिम इसमें इन्वॉल्व होता तो वहां पर तमाम सेंटर से लेकर तमाम मीडिया के लोग सब वहां पे पहुंचे होते और इसको आज कवरेज दे रहे होते। लेकिन वहां पर ये जो दोहरा चरित्र है केंद्र सरकार का भी, वहां पर अब क्या दीदी उनके समर्थक हो गई हैं, अब आपके गले से आवाज क्यों नहीं निकल रही है? क्या ये स्टूडेंट बिहारी था इसलिए चुप है? क्या बिहारी इतना सस्ता हो गया है?
यह कोई भी व्यक्ति, कोई भी स्टूडेंट हो सकता था। आज बिहार में तमाम जगह पर एजुकेशन के गढ़ बन चुके हैं, तमाम जो है राज्यों से बच्चे पढ़ने के लिए जगह जगहों पर जा रहे हैं। जिस प्रकार की एजुकेशन है उस प्रकार के सेंटर्स जगह जगह डेवलप हो गए हैं, लेकिन क्या बच्चे हमारे सुरक्षित हैं? आज जिसके साथ किसी के साथ घुस करके और उनकी प्रेमिसेस के ऊपर ही उनके साथ ये हुआ, आप समझिए बाहर कहीं गली नुक्कड़ चौराहे पर ऐसा नहीं हुआ, ये कोई थ्रेटनिंग का मामला, एक पर्टिकुलर प्रेमिसेस के अंदर घुस करके ट्रेसपासिंग करके और उन्हीं की जगह पर उनको टॉर्चर किया गया, इस तरीके से उनको मारा पीटा गया, उनके साथ जो थप्पड़बाजी हुई, उनके साथ कुछ और भी घटना घट सकती थी यदि वहां पर जवाबी कार्रवाई होती या वहां पर वो अपने बचाव में कोई हाथ माथ उठाते तो शायद हो सकता है आज नजारा कुछ बहुत बदतर भी हो सकता था। लेकिन इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी कौन लेगा? क्या कानून व्यवस्था वह पश्चिम बंगाल में ठप है? क्या सच में रोहिंग्यों का गढ़ बनता जा रहा है पश्चिम बंगाल? इसके ऊपर ममता सरकार को जवाब देना चाहिए और केंद्रीय की सरकार भी जो इस वक्त मुंह में दही जमाए बैठी है उनको सामने आना चाहिए और उनको बताना चाहिए कि क्या देश के अंदर हम पूरी आजादी के साथ विचरण नहीं कर सकते? क्या दिल्ली के लोग हैदराबाद, जम्मू कश्मीर और तमाम जगहों पे आना जाना हम लोग बंद कर दें? तो आप टेरिटरी को बॉर्डर फेंसिंग कर दीजिए, जिस तरीके से आपने किसान आंदोलन में बनाया, या मुझे लग रहा है इसी तरीके से पूरे किसान आंदोलन की पूरी टोटल बॉर्डर फेंसिंग तीस के तीस जो है पर्टिकुलर आपको स्टेट्स की और यूटी की कर देनी होगी, तभी इसका हल निकलेगा। अदरवाइज मुझे लगता है कि ममता सरकार जो है उसको इसके ऊपर सबसे पहले आकर के पूरे तमाम बिहारी वर्ग से और पूरे देश के जो स्टूडेंट्स हैं उनसे माफी मांगनी चाहिए।
रजनीश जी ये बताएं, आप अंदर जा क्यों नहीं पा रहे हैं?
देखिए मैंने क्या है, एक देश के दुर्भाग्य कहेंगे, मतलब दिल्ली पुलिस कल से काफ़ी हमारे लोगों से टच में था।
हम्म। हम्म।
और एक सबसे बड़ी बात है, दुख की बात है, ये जो दिल्ली पुलिस खड़े हैं ये 80 परसेंट से 90 परसेंट जो लोग हैं ना दिल्ली के नहीं है।
अच्छा।
जिस तरह से हमारे बिहार के लोग गया बंगाल में जॉब करने के लिए, इंटरव्यू देने के लिए या पेपर देने के लिए, ये दिल्ली पुलिस के लोग भी दूसरे स्टेट से आए, अपना इंटरव्यू दिया, आज के डेट में नौकरी कर रहे।
हम्म। हम्म।
दिल्ली पुलिस ने हमें कल से कई बार आए, हमारे घर पे भी आए, अभी भी हम लोग रास्ते में थे तो दो सागरपुर थाने के दो लोग हमारे घर पे थे, एक शायद वहाँ पे डाबरी थाना के अपने ऑफिस में बैठे हुए तीन लोग।
हम्म। हम्म। अच्छा।
उनका बस इतना रिक्वेस्ट था जो आप लोग एक छोटे से जाइए, 10 से 15 लोगों का प्रतिनिधि ले जाइए, आपको वहाँ पे विरोध प्रदर्शन करने दिया जाएगा।
आपने ये जगह क्यों चुना?
लेकिन नहीं, पहले तो ये बता दूं तो एक तो सबसे बड़ी दिल्ली पुलिस का आगे से हम लोग बातें नहीं मानेंगे, क्योंकि ये लोग हमारी बातें मतलब धोखा कर रहे हैं, धोखा कर रहे हैं।
नहीं सुन।
एक तरफ वो हमारे ऑफिस में बैठे हैं जो नहीं आप लोग कम संख्या में जाइए, हम परमिशन अलाउ कर रहे हैं।
अभी कर रहे जो नहीं हम तो नहीं करेंगे। तो पहली बात तो ये है। दूसरी बात है, चाहे सेंट्रल की गवर्नमेंट हो, अगर ये मामला rajat bhattacharya के जगह पे रजत अब्दुल्ला होता तो यही पुलिस वाले जो है ना, ये सबको वहां पे खड़ा होने देता बीजेपी वाले को, ठीक है।
हम्म, ये सबसे बड़ा सवाल है।
लेकिन अगर वो बिहार का अंकित यादव था तो भाई साहब ये यहाँ बैरिकेड लगा दिया।
हम्म,
पहले तो उन्होंने कहा कम संख्या लाइए, फिर बैरिकेड लगा दिया। धनंजय जी के घर पे भी पुलिस वाले खड़े हैं, मेरे घर पे है, मेरे ऑफिस में है। मतलब ये क्या मतलब है जो भाई इस टाइप के आप वो कर रहे हो? क्योंकि ये रजत अब्दुल्ला के बजाय अंकित जो
अंकित यादव पीड़ित है और न्याय मांग रहा है, उसके साथ एक और स्टूडेंट है जो न्याय मांग रहा है। ये लोग आए हैं कि भैया हमको शांतिपूर्ण बैठ के दो मिनट का विरोध प्रदर्शन करना चाहते हैं, लेकिन दिल्ली पुलिस के द्वारा यहाँ पे बैरिकेड लगा दी गई है।
बिल्कुल।
क्या सर बता सकती है लोगों को क्यों नहीं परमिशन मिला जाने का? क्यों कमेंट नहीं सर? कुछ कमेंट कीजिए सर, हम लोग वेट कर रहे हैं क्योंकि ये लोग आए हैं, दो मिनट का आपसे अनुमति मांग रहे हैं, सिर्फ हमें वहां पे बैठकर प्रदर्शन करने दीजिए ताकि सोई हुई ममता सरकार को दिखे कि जिस तरह से दो छात्रों के साथ बर्बरतापूर्ण व्यवहार किया गया, ये शोभनीय नहीं है। आप भी सर एग्जाम देकर ही पुलिस बने होंगे आप।
नई दिल्ली नई दिल्ली के अंदर आप जंतर मंतर पे ही प्रोटेस्ट कर सकते हैं, बस।
सर मामला पश्चिम बंगाल का है, बंगाल मामला पश्चिम बंगाल का है सर।
कीजिए बस।
इनका कहना है कि आप लोग धरना प्रदर्शन जो कर रहे हैं जंतर मंतर जाइए।
दिल्ली पुलिस अपने आप में इतनी भ्रमित है। हम लोग तो अक्सर, मैं बताऊं आपको, पीठ पीछे की तारीफ की बात है, दिल्ली पुलिस की समझदारी की और उनकी जो ट्रेनिंग है, फॉर्मल इनफॉर्मल सभी तरीके से पब्लिक डीलिंग कैसे, इसकी हम तमाम जगह पब्लिक मीटिंग्स में भी तारीफ करते हैं। लेकिन अतिशयोक्ति की बात है, जैसे आज ही का आप उदाहरण ले लीजिए, यहाँ पे जिस तरीके की बैरिकेटिंग है, इससे एक बात साबित होती है कि हम लोग बतौर यूथ, हम अपनी बात पे कमिटेड है, हम कायम है। हमने अपनी संख्या सुनिश्चित करी कि वहां पर मौके पर बीस से ज्यादा लोग नहीं पहुंचे, हमने बाकी लोगों को स्टैंड बाय पर रखा। लेकिन यहाँ की जो व्यवस्था है, यहाँ से बस देखिए, यहाँ पर जो और लोग लगाए गए, स्पेशल फोर्स बुलाई गई या पैरामिलिट्री बुलाई गई, और तमाम पुलिस के लोग जो हैं, और भी कुछ गाड़ियां स्टैंड बाय पे होंगी। इसका मतलब एक चीज है कि दिल्ली पुलिस जो है उसकी अपनी इंटेलिजेंस तो बहुत वीक है, ठीक, क्योंकि उनको अभी तक यह नहीं पता कि वो लोग जो भी हैं हमारे साथ में, हमारी बाकी की टीम कहाँ है, बट वो है, this is for sure, but guess के ऊपर सो कॉल्ड आप समझिए कि काम कर रही है दिल्ली पुलिस। तो ये दिल्ली पुलिस की स्थिति हो चुकी है वर्तमान में।
क्या?
दूसरी बात रही परमिशन की, दिल्ली पुलिस हब हर बार हर जगह पर यही बोलती है कि परमिशन की बात, परमिशन आप किसको देते हैं और परमिशन लेने की क्या व्यवस्था है।
हम्म हम्म
दिल्ली का कोई भी पुलिस का बड़े से बड़ा अधिकारी यदि आप बता दे तो हम उस चीज को मान ले और हम नेक्स्ट टाइम से उसी को फॉलो करके आएंगे। National Youth Party की तरफ से ये आश्वासन है। लेकिन जब तक इसकी अब दिल्ली पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर देती और हमें उसकी सूचना नहीं मिल जाती कि इसका क्या प्रोविजन है, हमें परमिशन मिले ना मिले वो बात की बात है, लेकिन हम उस प्रोटोकॉल को फॉलो करके आएंगे।
हम्म
अदरवाइज नेक्स्ट टाइम से हमारा दिल्ली, क्योंकि तीन साल से आप देखिए अब दो हज़ार चौबीस आ गया, दो हज़ार बीस के बाद से अभी तक हमने इंस्टीट्यूशनल प्रेमिसेस के ऊपर जो है एलजी हाउस हम गए थे, वहां पर भी हमने कोऑपरेट किया। वहां पर हम लोग मात्र संख्या बल में उस दिन अड़तीस लोग थे और दिल्ली पुलिस के लोग पौने दो सौ थे, उसका भी वीडियो हमारे पास है और इंटरनेट पर है वो।
लेकिन अब से जो है हम अपने जो भी आंदोलन करने होंगे हम सरप्राइज करेंगे। दिल्ली पुलिस के जितने फोन कॉल आएंगे हम उनको ब्लॉक कर देंगे। अभी यहीं से मैं आपको ऑफिशियली कमिटमेंट करके जा रहा हूं।
जी जी जी। सबसे बड़ा सवाल है, दो छात्रों के साथ जो मार पिटाई की गई है सिलीगुड़ी में, ये शोभनीय नहीं है, ये बर्दाश्त करने का योग नहीं है। सवाल उठता है, बिहार में नीतीश सरकार और भाजपा की सरकार है, लगातार कई वर्षों से दोनों सत्ता का शोक भोग रहे हैं। आज भी बिहार के छात्र बाहर जाने को मजबूर है। अगर बिहार में नौकरी मिल जाए ना तो कोई जाए नहीं। क्या कर रहे हैं आप लोग यहाँ पर बताएं?
ऐसा है ना, चोर चोर मौसेरे भाई वाली स्थिति है अभी।
अच्छा।
अभी ममता सरकार एक तरफ तो जितनी राजनीतिक पार्टियां हैं वो कहती है कि नहीं वो गलत कर रहे हैं, लेकिन इस पे राहुल गांधी से लेकर किसी का जुबान नहीं खुल रहा है।
हम्म। सवाल बिहार है इसीलिए छात्र गरीब है।
हाँ, सवाल और इन लोगों को पता होना चाहिए कि जो बिहार रिक्शा पुलर को भेजता है ना, वो आईएएस को भी भेजता है।
हम्म। जी।
और ये मैं यहाँ दावे से कह सकता हूँ कि आप में काबिलियत होती तो आप उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर लेते, फिर दूसरे स्टेट के लोगों को जाने की जरूरत नहीं होगी।
हम्म।
अगर दिल्ली में बाहर के लोग आके नौकरी कर रहे हैं, इसका मतलब कि यहाँ के लोग कहीं ना कहीं डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं ना।
हम्म।
अगर सब कुछ यहीं क्वालिफाई हुआ, आप गुजरात देख लिए कितने गुजराती मिलते हैं आपको दिल्ली में काम करते हुए?
बहुत कम मिलते हैं।
बहुत कम मिलते हैं, इसलिए कि गुजरात वहाँ डेवलप है, वहाँ के लोग उस काबिल हैं। सेम स्थिति है, अगर बिहार के लोग दूसरे स्टेट में जाते हैं, आप आईएएस का क्वालिफिकेशन, आप आईएएस क्वालिफाई कीजिए ना, आप आपसे तो होता जाता कुछ नहीं है, बाकी आप एक बिना काम का तुक संगठन बना करके और ड्रामा रचते हैं। हम लोगों का तो था सुबह से नहीं, कल से लगातार दिल्ली पुलिस का फ़ोन आ रहा है। हम लोगों ने कहा था कि भाई दस मिनट हमें चुपचाप मुँह को वहाँ बैठने दो, लेकिन उन लोगों ने कहा नहीं।
हम्म।
सच्चाई ये है कि बैरिकेड लगा दिया गया ही नहीं, दूसरे वाला जो है जहाँ इनका रेजिडेंशियल है चाणक्यपुरी में, वहाँ भी बैरिकेड लगा हुआ है, हाँ, वहाँ भी पुलिस खड़ी है।
सच्चाई सामने भी बैरिकेड लगा दिया गया। अच्छा। हाँ, हमने देखा वहाँ भी लगा हुआ है, हाँ।
हमने कहा कि भाई हम वो लोग नहीं हैं कि हम बैठ के यहाँ हल्ला गुल्ला करेंगे, हो हकर करेंगे, भाई दस मिनट आप बैठने दो।
हम्म। हम्म।
लेकिन दस मिनट में भी किसी ने कोऑपरेट नहीं किया। कल से हम कोऑपरेट कर रहे हैं, आगे क्या होगा ये तो भविष्य तय करेगा, लेकिन सिर्फ इतना ही कहना है कि हमारा सिर्फ इतना मांग है कि इस व्यक्ति के साथ ऐसी सजा हो कि ये घटना दोबारा नहीं हो।
हम्म।
मैं आपको बता दूं कि वर्तमान वेस्ट बंगाल के लगभग चौदह जिले हैं जहां के लोग मजदूरी करने बिहार में आते हैं। हमारा बिहार का जो पार्ट है जहां खेती है, यहाँ तक नहीं कहना नहीं होगा, लेकिन वहाँ कला का मंचन करने के लिए अगर सबसे ज़्यादा कोई बिहार से नेपाल के बाद आता है तो बंगाल के लोग आते हैं। लेकिन इनकी बेशर्मी की हद हो गई कि एक लड़का परीक्षा देने जाता है और रजनीश ने ठीक कहा कि अगर वो अब्दुल्ला होता तो mamta banergee का भी मुंह इसलिए हमने बंद कर रखा है, मुंह खोल गई होती और सारे लोगों का, लेकिन इस पर कोई नहीं।
हम्म।
कल हमने राजीव राहुल गांधी को दस मेल किया है। हम जितनी पार्टियां हैं, लगभग सोलह सौ पार्टियां हैं, सोलह सौ में आठ सौ लोगों को हमने मेल किया, लेकिन किसी भी पार्टी का एक व्यक्ति का कुछ नहीं जवाब आया। सब कोई कह रहे कानूनी कार्रवाई हो रहा है।
अगर बिहार के डीजीपी ने इसको संज्ञान नहीं लिया होता तो इस व्यक्ति की अरेस्टिंग भी नहीं होती पॉलिटिकल कारणों से। लेकिन बिहार के डीजीपी धन्यवाद के पात्र हैं कि उन्होंने खुद संज्ञान लिया और इस व्यक्ति की अरेस्टिंग हुई।
लेकिन सवाल यह उठता है, कब तक बिहार के साथ इस तरह से दुर्व्यवहार किया जाएगा? क्या कहना चाहते हैं जिस तरह से माहौल बना है बिहार के विद्यार्थियों के साथ वेस्ट बंगाल में?
एक बहुत ही अन्यायपूर्ण कार्य हुआ है कि बंगाल के लोगों ने बिहार के छात्रों के साथ दुर्व्यवहार किया और ये सरकार संज्ञान ले, यही हमारी आशा है इस भारत सरकार से कि भारत सरकार खुद आगे बढ़कर केंद्र सरकार बंगाल की सरकार से mamta banergee से यह सवाल करे कि आखिर स्वतंत्र भारत में इस तरह का दुर्व्यवहार क्यों किया जा रहा है छात्रों के साथ।
हम्म। देख सकते हैं इस वक्त युवा भी मौजूद है यहाँ पर। क्या करने यहाँ पर आप लोग आए हुए हैं?
देखिए, जो ये घटना हुई है बहुत ही निंदनीय घटना है और इससे पूरा बिहार ही नहीं पूरा देश ही बहुत दुख में है कि ये घटना जो हुई है बहुत ही गलत हुई है।
हम्म।
क्योंकि अगर मान लीजिए कोई छात्र अगर अपनी परीक्षा देने के लिए कोई अदर स्टेट में जा रहा है, उसे रोका जा रहा है, तो सबसे बड़ी नाकामी उस सरकार की है जो वहाँ पे अभी मौजूदा है। और वो सरकार ज़्यादातर देखा जाता है तो वो एक धार्मिक उसको लेके ज़्यादा वो करती है। यहाँ पे वो हिंदुओं को लेकर भी प्रताड़ित करती है। वहाँ बंगाल में जाके इतनी बुरी स्थिति है, तो मैं तो चाहता हूँ कि आ, मांग यही है कि ममता सरकार अपना इस्तीफा दे।
इस्तीफा मांग रहे हैं आप?
बिल्कुल, क्योंकि ये बहुत ही निंदनीय है। जब ये इस तरीके की घटना अगर वो नहीं रोक सकती तो उस पद पे रहने का भी उसका अधिकार नहीं है।
चलिए, इनका साफ साफ मांग है कि mamta banergee इस्तीफा दे, लेकिन मेरा सिर्फ एक ही मांग है, जिस तरह से बिहारी छात्रों के साथ दुर्व्यवहारपूर्ण व्यवहार किया गया है, mamta banergee कैमरा के सामने आकर सभी बिहार वासियों से माफी मांगे और जो इनका मांग है वो भी सुना जाए, क्योंकि इस्तीफा देना ही चाहिए इन्हें। जिस तरह से बिहार वासियों को लज्जित किया जा रहा है बंगाल, बिहार सरकार आज तक बिहारियों के लिए कुछ नहीं कर पाई है। नीतीश सरकार, भाजपा सरकार बिहार के छात्रों का जीवन धसातल में ढकेल दिया है। यही नतीजा है कि बिहार के छात्रों को बाहर जाकर लाठी खानी पड़ती। अगर आपको यह खबर पसंद आई है तो जल्द जरूर शेयर करें। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।